साथियों, आज जब हम आजहदी के अमरुत महोत्सव के दोरान गनतंत्र दिवस की चर्चा कर रहे हैं, तो मैं यहां एक दिल्चस्प किताब का भी जिक्र करूँगा। कुछ हपते पहले ही मुझे मिली इस बुक में एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग सब्जेक्ट पर चर्चा की गई है। इस बुक का नाम इंडिया दे मदर अब डेमोक्रसी है। और इसमें कई बहतरीन ऐसेज है। भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोगतंत्र है और हम भारतियों को इस बात का गर्व भी है। कि हमारा देश मदर अब डेमोक्रसी भी है। लोगतंत्र हमारी रगों में हैं, हमारी संस्कृति में हैं। सद्वियों से ये हमारे कामकाय का भी अभिन्न हिस्सा रहा है। स्वभाव से हम एक डेमोक्रेटिक सुसाइटी है। बाबा साब का मानना था कि भगवान बुद्ध को इसकी प्रेणा उस समय की राजनितिक व्यवस्ताओं से मिली होगी। विस्तार से बताया गया है कि ग्राम सभा का संचानन कैसे होना चाहिए और उसके सदस्यों के चैन की प्रक्रिया क्या हो। हमारे देश के इतिहास में डेमोक्रेटिक वेल्यूज का एक और उदारण है। बारवी सदी के भगवान बस्वेस्वर का अनुभव मंडपम। यहां फ्री डिबेट और डिस्कुसन को प्रोचान दिया जाता था। आपको यह जानकर हरानी होगी कि हम मागना कारटा से भी पहले की बात है। वारंगल के काकिये वहुश के राजाओं की गणतांत्रिक परंपराय भी बहुत प्रसिद्ध थी। भक्ति आंदोलन ने पस्चिमी भारत में लोकतंत्र की संस्कृति को आगे बढ़ाया। बुक में सिख्पंत की लोकतंत्रिक भावना पर भी एक लेक को शामिल किया गया है। जो गुरुनानक देव जी के सर्वसंबति से लिए गए नीड़ों पर प्रकाश डालता है। मद्य भारत की उराओं और मुंडा जन्जातियों में कॉम्यूनिटी डिवन और कॉंसेंस डिवन डिसिजन पर भी इस किताब में अच्छी जानकारी है। आप इस किताब को पढ़ने के बाद मैस्कुस्त करेंगे कि कैसे देश के हर हिस्से में सद्यों से लोकतंतर की भावना प्रभाही तोरती रही है। मदरब डेमक्रेसी के रूप में हमें निरंतर इस विशाय का गहन चिंतन भी करना चाहिए, चर्चा भी करना चाहिए और दुनिया को अवगत भी कराना चाहिए। इससे देश में लोकतंतर की भावना और प्रगाड होगी।